लगभग दो महीने के बाद मैं किसी भी फोन का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। फ्लिपकार्ट से मंगा चुका हूं infinix hot 20 5G। Flipkart में ओपन बॉक्स डिलीवरी है, लेकिन मैंने ओपन करके नहीं देखा हूं, आप लोगों के सामने ओपन करने वाला हूं, तो इसके वजह से मैं पूरा सील पैक बॉक्स लेकर आया हूं। इस वीडियो में infinix hot 20 5G का अनबॉक्सिंग देखेंगे, उसके साथ सारे स्पेसिफिकेशन के बारे में जानेंगे, मेरा फर्स्ट इंप्रेशन मैं आप लोगों को बताऊंगा, कैमरा, गेमिंग सब कुछ टेस्ट करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। लेकिन एक चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट में 10k followers complete हो चुका है। अभी तक आप लोग फॉलो नहीं किए तो क्या कर रहे हो यार, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, जल्दी जाओ इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो। हम लोग बहुत सारे अमेजिंग कंटेंट डालते रहते हैं इंस्टाग्राम में भी। सबसे पहले यहाँ पे कार्ड लगाते हैं और फोन के जो बॉक्स है उसको बाहर निकालते हैं। अंदर यहाँ पे देख लीजिए infinix hot 20 5G का पैकेज आता है और नीचे बिल दिया गया है। चलो इस तरफ एक कार्ड लगाते हैं और दूसरे तरफ और एक कार्ड लगा देते हैं। बॉक्स ओपन करने से पहले बॉक्स का ओवरव्यू दे देता हूं। सबसे ऊपर हॉट 20 5G लिखा है, डायमेंसिटी 810 5G chipset है, 120 हर्ट्ज अल्ट्रा स्मूथ डिस्प्ले यहाँ पे लिखा है और पीछे की तरफ कुछ हाईलाइटेड फीचर्स है। अगर आप लोगों को देखना है वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हमारा फोन आता है, तो चलो इसको अभी मैं साइड में रख दूंगा और देखूंगा बॉक्स के अंदर और क्या क्या दिया है। यहाँ पे एक नॉर्मल चार्जिंग अडेप्टर मिलता है और उसके साथ यहाँ पे टाइप सी केबल दिया है, सिम रिजेक्टर पिन मिलता है, कुछ यूजर मैनुअल गाइड है, यहाँ पे एक्स क्लब्स का welcome card दिया है और उसके बाद एक बैक केस मिलता है। इसका क्वालिटी ठीक ठाक है, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये बैक केस पीला पड़ जाता है। सबसे पहले डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। कोई भी यंग लड़का ये फोन देखेगा ना, सच में दोस्तों सबसे पहले इसके लुक देखकर फोन को पसंद कर लेगा। शानदार डिजाइन है। कैमरा का जो मॉड्यूल है स्लाइटली फ्लैगशिप जैसा एक्सपीरियंस देता है। उसके साथ साथ कैमरा के चारों ओर एक जो ग्लॉसी फिनिश दिया है ना, शानदार है। सिर्फ ग्लॉसी फिनिश नहीं है, उस फ्रेम को छोड़ के हर जगह में टेक्सचर फिनिश जैसा दिया है, यानी कि क्रैचेस वगैरह भी उतना ज्यादा नहीं आएगा। मेरे पास ब्लू कलर का है तो उसके वजह से स्लाइटली क्रैचेस वगैरह आप लोगों को ज्यादा दिखाई दे सकता है। अगर आप लोग डार्क कलर वेरिएंट खरीदोगे वहां पे ज्यादा क्रैचेस वगैरह आप लोगों को नहीं मिलेगा। डिजाइन तो शानदार है, यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैट एजेस देने का भी कोशिश किया है इन्फिनिक्स, उसके वजह से हाथ में पकड़ने में भी मजा आता है, अच्छा फील देता है। बैक साइड में ग्लास नहीं दिया है, प्लास्टिक दिया है। अगर आपके हाथों से गिर जाए तो क्रैचेस वगैरह या दाग आ सकता है। Out of box back case मिलता है, वो लगा के रखना, या तो आप लोग बैक केस भी खरीद सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। ओवरव्यू के पास देखोगे नीचे की तरफ 3.5 mm जैक, माइक्रोफोन, यहाँ पे टाइप सी पोर्ट दिया है, स्पीकर है, लेफ्ट साइड की तरफ सिम ट्रे दिया है और यहाँ पे डेडिकेटेड सिम स्लॉट है। ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सेकेंडरी माइक्रोफोन देना चाहिए था नॉइस कैंसिलेशन के लिए, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया है। राइट साइड में वॉल्यूम अप डाउन बटन और फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है। फिंगरप्रिंट सेंसर इसका बहुत फास्ट है, बहुत जल्दी जल्दी ओपन भी होता है। मैं टैप कर रहा हूं, ओपन हो रहा है, तो यहाँ पे चेक कर लीजिए। फिंगरप्रिंट का बात कर रहा हूं, फेस अनलॉक कैसे पीछे रहेगा। फेस अनलॉक इसका एवरेज है, थोड़ा टाइम लेता है, उसके बाद जाके ओपन होता है, इंस्टेंटली ओपन नहीं होता है। यहाँ पे डुअल स्पीकर नहीं दिया है, सिंगल स्पीकर मिलता है। बजट में फोन आता है, वो भी आप लोगों को चेक करना पड़ेगा। खैर चलो इसका साउंड क्वालिटी मैं आप लोगों को टेस्ट करवा देता हूं। वॉल्यूम फुल है, साउंड क्वालिटी इसका ठीक ठाक है, क्लियर साउंड है, ये मेरे को काफी अच्छा लगा है। हाँ, उतना ज्यादा लाउड नहीं है, लेकिन स्पीकर क्लियर है। इस फोन का सबसे बड़ा जो हाईलाइटेड चीज है वो इसका 5G है। 5G का बात कर रहा हूं तो किसके वजह से 5G है? प्रोसेसर के वजह से ना। तो चलो प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं। मीडियाटेक का डायमेंसिटी 810 5G chipset मिलता है, काफी पावरफुल चिपसेट है। ये जो चिपसेट है ये नॉर्मली 15, 16, 17 हजार के फोन में आता है, लेकिन इन्फिनिक्स सिर्फ आप लोगों के लिए 12,000 में लेकर आया है। और बहुत सारे क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट वगैरह लगाओगे तो 11,000 के आसपास आप लोगों को ये फोन मिलेगा, लेकिन मुझे पड़ा है 12,000 में। फिर भी 12,000 के हिसाब से देखा जाए ना, value for money chipset use किया है इन्फिनिक्स। इन्फिनिक्स पहले पहले उसके फोन में उतना अच्छा चिपसेट यूज नहीं करता था, लेकिन अभी से ना तगड़ादार चिपसेट यूज कर रहा है। इस फोन में मैंने अंतुतु बेंचमार्क को रन किया था, काफी अच्छा स्कोर आया है। उसके साथ साथ हम लोग बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया खेलकर भी चेक कर चुके हैं, जबरदस्त परफॉर्मेंस है। फर्स्ट इंप्रेशन में मुझे जितना लगा है, नहीं तो कोई लैग, जिटर, फ्रेम ड्रॉप मेरे को कुछ भी नहीं दिखाई दिया था, स्मूथली चल रहा था। हालांकि मैं देर तक नहीं खेला हूं, थोड़े ही टाइम खेला था, झूठ नहीं बोलूंगा। फुल रिव्यू में या मेरे गेमिंग चैनल में इस फोन का जो डिटेल गेमिंग रिव्यू आएगा वहां पे बहुत टाइम तक हम लोग खेलेंगे, लेकिन फर्स्ट इंप्रेशन में हम लोग जितने खेले थे ठीक ठाक चल रहा था, नहीं तो कोई लैग, नहीं तो कोई जिटर, नहीं तो कोई फ्रेम ड्रॉप मेरे को दिखाई दिया, काफी अच्छा चल रहा था। हमारे गेमिंग चैनल में जो डिटेल पबजी गेमिंग रिव्यू आएगा ना, वहां पे हम लोग डिटेल में बता पाएंगे कि किस तरीके से गेम चलता है, उसके साथ साथ हीट होता है कि नहीं, बारीकी से आप लोगों को बताऊंगा। तो यार हमारे गेमिंग चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना। ज्यादातर लोग मुझसे यही पूछता है कि इन्फिनिक्स के फोन में डेली लाइफ यूजेस में फोन कैसा है। फोन बढ़िया है। देखिए दोस्त, तगड़ा प्रोसेसर यूज किया गया है, उसके वजह से डेली लाइफ में जब आप यूज करोगे नहीं तो कोई लैग, जिटर, फ्रेम ड्रॉप कुछ भी नहीं दिखाई देगा। स्मूथली ऐप वगैरह ओपन होता है और क्लोज भी अच्छी तरीके से होता है। लेकिन इन्फिनिक्स और भी एडवांस लेवल में जाके अल्ट्रा टच का ऑप्शन दिया है, तो उसको ऑन कर दोगे फोन जो परफॉर्मेंस कर रहा था वो जल्दी जल्दी करेगा। गेमिंग के बारे में बात कर रहा हूं ना, गेमिंग के लिए हाई रिफ्रेश रेट होना बहुत जरूरी है और इस फोन में वो दिया गया है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 120 हर्ट्ज सच में काम करता है। मैं यूज कर रहा हूं, काफी ज्यादा स्मूथ है। इतना अच्छा यह बता रहा हूं ना, बहुत सारे लोग मुझे बोलेगा कि इन्फिनिक्स से पैसा लिया हूं, ऐसा कुछ भी नहीं दोस्त, मैं फोन खरीदा हूं फ्लिपकार्ट से, तो मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन दे रहा हूं। हाई रिफ्रेश रेट के बारे में बात कर रहा हूं, लगे हाथों तो डिस्प्ले के बारे में भी बात कर लेते हैं। 6.6 इंच का full H D plus IPS panel यहाँ पे देखने को मिलता है, काफी अच्छा डिस्प्ले है। मैंने बहुत सारे मूवी वगैरह चेक करके देखा हूं, अच्छा चलता है, कलर कॉन्ट्रास्ट वगैरह ठीक ठाक है। लेकिन एक चीज बोलना चाहूंगा, ये फोन एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, तो उसके वजह से एमोलेड डिस्प्ले जैसा एक्सपीरियंस आप लोग एक्सपेक्ट मत करना। अगर आप लोग इन्फिनिक्स का ही फोन खरीदना चाहते हो एमोलेड डिस्प्ले के साथ, आप लोगों के लिए इन्फिनिक्स नोट 12 है, एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है, तगड़ादार स्मार्टफोन है। ज्यादा कंटेंट कंज्यूम करने के लिए इन्फिनिक्स का वो फोन चेक कर सकते हो। यहाँ पे व्यू प्रोडक्ट दिखाई देगा, यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा, यहाँ से चेक कर सकते हो। ये सिर्फ गेमिंग पर्पस के लिए है और 5G के लिए है। और एक चीज बोलना जरूरी है, मैं आउटडोर में इस फोन को यूज कर रहा था, ब्राइटनेस काफी अच्छा है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों को लो परफॉर्मेंस मिलेगा या कम दिखाई देगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आउटडोर में यूज करके देख चुका हूं, काफी अच्छा ब्राइटनेस है। 5000 mAh का बैटरी देखने को मिलता है। बहुत जल्द इसी चैनल में इसी फोन का बैटरी डेंट टेस्ट वीडियो लेकर आऊंगा, वो भी 100% से 0% तक। उसके लिए जरूर इंतजार करना, वहां पे हम लोग क्लियरली बात करेंगे कि सच में इसका बैटरी परफॉर्मेंस कैसा है। मैं अभी तक टेस्ट नहीं किया हूं, ये मेरा फर्स्ट इंप्रेशन है, मैं आप लोगों को बता नहीं सकता हूं, लेकिन मैं 3-4 घंटे से यूज कर रहा हूं। 3-4 घंटे में जितना मेरे को समझ में आया है उसी तरीके से अगर बोला जाए बैटरी परफॉर्मेंस मेरे को अच्छा लगा, लेकिन डिटेल में जानने के लिए हम लोगों को बैटरी डेंट टेस्ट करना पड़ेगा, तभी हम लोगों को पता चलेगा। उसके लिए आप लोगों को 1-2 दिन रुकना पड़ेगा, क्योंकि बैटरी डेंट टेस्ट करना है, 6-7 घंटा टाइम लगता है। उसी के हिसाब से हम लोग करके इसी चैनल में अपलोड कर देंगे आप लोगों के लिए। इतना सब कुछ कर रहा हूं आप लोगों के लिए, एक लाइक तो बनता है दोस्तों। 5000 mAh के बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए 18 वाट का चार्जर दिया है। फुल चार्ज करने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, लगभग 2 घंटे के आसपास। लेकिन बैटरी में एक बहुत अच्छा फीचर है, 5 वाट का रिवर्स चार्जिंग दिया गया है। इसी फोन को पावर बैंक बनाकर किसी भी दूसरे फोन को बहुत आसानी से चार्ज कर सकते हो। ये सच में मेरे को काफी अच्छा लगता है। हमारे पास four G B sixty four G B variant है, लेकिन यहाँ पे वर्चुअल रैम दिया गया है थ्री जी बी का। आप चार जी बी से सात जी बी तक रैम कर सकते हो और बॉक्स में भी हाईलाइटेड है। लेकिन एक चीज मैं आप लोगों को बताऊं, ये जो वर्चुअल रैम है ना, इसका कुछ भी काम नहीं होता है, बस मार्केटिंग स्ट्रेटेजी और दिखाने के लिए। जो सच है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो आप लोग ये जो तीन जीबी एक्स्ट्रा मिल रहा है उसमें आप लोग विश्वास मत करना। हाँ, चार जीबी ये जो रैम है ये तगड़ादार रैम है, मैंने इसका रैम टेस्ट करके भी देखा हूं, बहुत सारे एप्लीकेशन रैम में रहता है और सही ढंग से ओपन भी होता है। ऐसा नहीं है कि रैम मैनेजमेंट के टाइम में थोड़ा सा लैग वगैरह हो जाए, ऐसा मैंने नोटिस नहीं किया या मुझे नहीं दिखाई दिया। इतना मैं लैग लैग के बारे में बात कर रहा हूं क्यों आप लोगों को पता है, क्योंकि इन्फिनिक्स का जो यूआई है वो थोड़ा सा लैगी है, लेकिन इस फोन के साथ मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा सा अलग है। मैं टेस्ट कर रहा था कुछ ही देर से, इसका जो यूआई है उसमें बहुत ज्यादा सुधार लाया है। इन्फिनिक्स जो है कस्टमर का रिव्यू सुनता है, उसके हिसाब से काम करता है और उसके फोन में भी धीरे-धीरे इंप्रूवमेंट कर रहा है। ये मेरे को अच्छा लगता है, एक ब्रांड कस्टमर का सुन रहा है और क्या चाहिए। और हाँ, इस फोन में ना बहुत सारे फीचर्स मिलता है। इन्फिनिक्स फीचर्स के मामले में कभी भी कमियां नहीं छोड़ता है। तो फीचर्स वाला वीडियो का लिंक मैं कार्ड में डाल दूंगा, या हमारे फीचर्स चैनल में जाके बहुत सारे फीचर्स के बारे में जान सकते हो। सब कुछ हो चुका है, अभी चलो कैमरा के बारे में बात करते हैं। बैक साइड की तरफ 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है और सेकेंडरी सेंसर डेप्थ सेंसर है। सेल्फी में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। मैंने आउटडोर में कुछ पिक्चर खींचा था, आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। डिटेलिंग मेरे को काफी अच्छा लगा है, कलर कॉन्ट्रास्ट वगैरह भी काफी अच्छा है, फेस को ज्यादा ब्यूटी नहीं करता है। प्रोटेक्ट मोड में एज डिटेक्शन वगैरह मेरे को काफी अच्छा लगा है। सेल्फी कैमरा में भी ज्यादा ब्यूटी नहीं करता है, बैकग्राउंड में जो स्काई है उसको ठीक ठाक मेंटेन भी कर देता है। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ये सारे कैमरा सैंपल आप लोगों को कैसा लग रहा है। फर्स्ट इंप्रेशन में अगर बोला जाए इसका कैमरा सैंपल मेरे को काफी अच्छा लगा है। अगर आप लोगों को इसके कैमरा के बारे में डिटेल जानना हो ना तो मैं डेडिकेटेड कैमरा रिव्यू ले भी आ सकता हूं। आप लोग कमेंट बॉक्स में थोड़ा सा टाइप कर देना कि कैमरा रिव्यू चाहिए, तभी मैं कैमरा रिव्यू बनाऊंगा, वरना फुल रिव्यू में इसका कैमरा रिव्यू तो आएगा ही। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में एक बार बता देना डेडिकेटेड कैमरा रिव्यू चाहिए कि नहीं, आप लोगों के ओपिनियन के हिसाब से मैं वीडियो बनाऊंगा। सार वैल्यू इसके लिमिट के अंदर है। वाइट वाइन एल वन मिलता है, यानी कि नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम में फुल एच डी कंटेंट वगैरह कंज्यूम कर पाओगे। कैमरा टू एपीआई का ऑप्शन मिलता है, यानी कि जी कैम को आप बहुत आसानी से यूज कर पाओगे और जी कैम को यूज करके और भी बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी आप खींच सकते हो। अब चलो मैं आप लोगों को बताता हूं ये फोन आप लोगों को खरीदना चाहिए कि नहीं। देखिए दोस्त, मैं तीन चार घंटे तक यूज कर रहा हूं और तीन चार घंटे में ये फोन सच में मेरे को काफी अच्छा लगा है। बारह हजार में 5g phone देना बहुत बड़ी बात है, वो भी इन्फिनिक्स के तरफ से। फोन मेरे को काफी अच्छा लगा, मैं रिक्वायरमेंट करता हूं। मेरे डिटेल रिव्यू के लिए वेट भी कर सकते हो, वहां पे क्लियरली मैं और भी डिटेल में बता पाऊंगा। और battery drain test, gaming test, ये सब कुछ होने के बाद कार्ड में लिंक डाल दूंगा, वो सारे वीडियो भी आप चेक कर सकते हो और वहां से अपना ओपिनियन आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आप लोग फोन खरीदोगे कि नहीं। वो सारे वीडियो देखकर आप डिसीजन लेना कि आप फोन खरीदोगे कि नहीं। मैं फोन को रिक्वायरमेंट कर रहा हूं और ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं खरीद के रिव्यू कर रहा हूं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।